देशा एक तो भी बाप बिटा लागू कहां कर रहा है पांच बाद तसीयम बना हार समाही लोग विरोधी दल का नेता बनता है इनको संविधान से क्या लेना देना है पंचायत extension 2 scheduled area act जब 1996 में अस्तितों में आया था तब ऐसे schedule area वाले राज्यों को इसे 10 वर्षों के अंदर लागू करना अनिवारिक किया गया था ज़ारकंड को अस्तितों में आये हुए 23 वर्ष बीद गए लेकिन 23 वर्षों में भी ज़ारकंड में पंचायत extension 2 schedule area act 1996 को लागू नहीं किया गया है ज़ारकंड हेमत सोरेन की सरकार अपने आपको आधिवासियों का बड़ा हितेशी बताती है 1932 के खतियान अधारित इस्थान या नीती जिसे रमेश वबैस ने राज़पाल रहते हुए वापस सरकार के पास विचार के लिए लोटा दिया है को फिर से लागू करने की बात कह रहे हिमन्त सोरेन अपने आधिवासी प्रेम की गवाही देने की बात करते है लेकिन इन्होंने भी दो दो बार अभिमान जैसे की आधिवासी संगटन हिमन्त सोरेन के 1932 के खातियान लागू करने की बात करने और पेसा एक्ट लागू नहीं करने को आधिवासीयों के साथ बड़ा छलाबा मानते है इनका मानना है कि हिमंत सोरेन को आदिवासियों से लगाव होता तो दो दो बार मुख्यमंत्री रहने पर भी यहां पेशा एक्ट नहीं बनाते हिमंत सोरेन 1932 इस्वी के खत्यान आधारेत स्थानियता जिसमें बड़ा विवाद है और इसी की वज़े से राज्यपाल रमेश उबैस ने इसे वापस लोटा दिया है उसे फिर से लागो करवाने की बात कहकर आदिवासियों का बड़ा नेता बनने की सोच रहे हैं लेकिन आ धार्खन जैसे राज्यों में अभी तक यहां पेशा एक्ट लागो नहीं हुआ है उसके जगा पर कई कानून इस्प्रकार से बनाए दिये जिसे आधिवासियों को हग दिलाने वाला पेशा एक्ट के कई चीज़ें बादित होती है आधिवासी इसका विरोद करते हैं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद